नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारी सेहत और तंदुरुस्ती में जीन्स एक बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। लंदन विश्वविद्यालय में इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर रिसर्च द्वारा किए गए अध्ययन के अनुसार इस बात की संभावना लगभग 57% तक होती है कि किसी लड़की की माहवारी उस तारीख से तीन महीने के अंदर शुरू होगी जिस तारीख को उसकी मां को पहली बार माहवारी आई थी। इसलिए ये काफी हद तक सच है कि जीन्स एक बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी स्वास्थ्य स्थितियां बताएंगे जो आपको आपकी मां से विरासत में मिलती है। नंबर एक, हृदय की बीमारी। यदि आपकी मां को हार्ट अटैक आया हुआ है तो आपको हार्ट अटैक आने की संभावना 20% बढ़ जाती है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से प्राप्त अध्ययन के अनुसार यदि आपकी मां को स्ट्रोक आ चुका है तो आपको भी स्ट्रोक आने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वंशानुगत संवहनी रोग हृदय में कोरोनरी धमनी और मस्तिष्क में मस्तिष्क धमनी को प्रभावित करता है। नंबर दो, ब्रेस्ट कैंसर। वे महिलाएं जिनमें उत्परिवर्तित जीन्स B R C A one या B R C A two पाया जाता है, उनमें ब्रेस्ट कैंसर होने की संभावना अधिक होती है। अधिकांश महिलाएं जिनमें ये दोषमुक्त जीन पाया जाता है, उनमें कम उम्र में ही ब्रेस्ट कैंसर होने की संभावना अधिक होती है। महिलाओं के लिए आवश्यक है कि वे 40 वर्ष की उम्र के बाद मेमोग्राम करवाती रहें। यदि आपके किसी भी रिश्तेदार को ब्रेस्ट कैंसर है तो आपको भी आनुवंशिक रूप से जांच करवानी चाहिए। जिन महिलाओं में स्तन कैंसर का पारिवारिक इतिहास रहा है, उन्हें कैंसर की संभावना को कम करने के लिए रोग निरोधी मास्टेक्टोमी करवानी चाहिए। नंबर तीन, अल्जाइमर। अल्जाइमर समुदाय ने पता लगाया कि अल्जाइमर के जीन्स भी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा सकते हैं। यदि आपकी मां को अल्जाइमर है या उन्हें अल्जाइमर हुआ था तो आपको डिमेंशिया होने की संभावना 30 से 50% तक बढ़ जाती है। अपने वजन का ध्यान रखकर ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की नियमित तौर पर जांच करवाकर तथा स्वस्थ जीवन शैली अपनाकर आप डिमेंशिया की संभावनाओं को 20% तक घटा सकते हैं। नंबर चार, डिप्रेशन। परिवार में मानसिक बीमारियां भी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाने की परंपरा रही है। यदि आपके परिवार में डिप्रेशन का इतिहास रहा है तो आपको डिप्रेशन होने की संभावना 10% तक होती है। अच्छी नींद लें, अल्कोहल का सेवन नियंत्रित रखें और तनाव के स्तर को कंट्रोल में रखें ताकि आपको डिप्रेशन होने की संभावना कम हो जाए।
नंबर पाँच, माइग्रेन। आपको ये सुनकर आश्चर्य होगा कि यदि आपकी माँ को माइग्रेन है तो आपको माइग्रेन होने की संभावना 70 से 80 प्रतिशत तक होती है। सिर दर्द पैदा करने वाला ये जीन एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा सकता है। कुछ आम पदार्थ जिनके कारण माइग्रेन हो सकता है, उनमें कुछ संवेदनशील खाद्य पदार्थ जैसे कि चॉकलेट, चीज, कॉफी, खट्टे फल और रेड वाइन शामिल है। इनके अलावा लड़कियों को अपने मासिक धर्म के समय हार्मोन्स पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इस समय उन्हें भी ये हो सकता है। नंबर छह, अर्ली मेनोपॉज। यदि आपकी माँ को मेनोपॉज जल्दी आया था तो आपकी भी ये स्थिति आने की संभावना 70 से पिचासी प्रतिशत तक होती है। मेनोपॉज की औसत आयु इक्यावन वर्ष है, परंतु 20 में से एक महिला में ये अवस्था 46 वर्ष की आयु के पहले ही आ जाती है। अर्ली मेनोपॉज को किसी भी तरह रोका नहीं जा सकता, फिर भी आप डॉक्टर से मिलकर सलाह ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की खास जानकारी। आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही हमारी नई नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।